नमस्कार, Khabrain Abhi Tak में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ ठाकुर अमनदीप सिंह। शुरुआत करते हैं उस खबर से जिस पर सबकी निगाहें हैं। 18 अप्रैल को अपना घर मामले में सीबीआई कोर्ट ने बाल संरक्षण गृह की संचालिका और मामले की मुख्य आरोपी जसवंती देवी के साथ 9 आरोपियों को दोषी करार दिया था। इस केस में आज सीबीआई कोर्ट बड़ा फैसला सुनाएगी। जी हां, किसी भी वक्त फैसला आ सकता है। हरियाणा के बहुचर्चित अपना घर मामले में दोनों पक्षों की सभी गवाहियां पूरी हो चुकी हैं। इस मामले में सीबीआई के पक्ष के करीब 121 बयान दर्ज हुए थे। वहीं बचाव पक्ष की ओर से 26 लोगों के बयान लिए गए थे। आज की सुनवाई के लिए मुख्य आरोपी जसवंती देवी समेत सभी आरोपियों को कोर्ट में पेश किया गया है। आपको बता दें कि 8 मई 2012 ये वो तारीख है जब अपना घर अनाथालय में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग की टीम ने छापा मारा था। अनाथालय से गायब तीन लड़कियों के दिल्ली में पकड़े जाने पर इस मामले में कार्रवाई की गई थी और करीब करीब छह साल इस मामले को होने को हैं और छह साल के बाद आज इस मामले पर फैसला आएगा, दोषियों को सजा का ऐलान किया जाएगा। तो करीब करीब छह साल बीत चुके हैं। 8 मई 2012 को यह मामला प्रकाश में आता है और आज इस इस मामले में जो सजा है उसका ऐलान किया जाएगा सीबीआई कोर्ट की तरफ से। हमारे साथ सीधा सीबीआई कोर्ट परिसर से जुड़ चुके हैं हमारे संवाददाता कुमार रमेश। कुमार, सबकी निगाहें आज इस फैसले पर है, सजा के ऐलान पर है। क्या कुछ चल रहा है सीबीआई कोर्ट में, कब तक सुनवाई होगी?
देखिए अमनदीप, ये माना जा रहा है कि लगभग आफ्टर लंच जो है उनको सज़ा सुनाई जा सकती है। वैसे जो जितने भी आरोपी हैं जिन पर दोषी करार दे दिया गया है उनको सभी को पेश किया गया है और इनकी संख्या लगभग नौ है और ये माना जा रहा है कि जिन्होंने गुरमीत राम रहीम की सुनवाई की थी वही जज हैं और ये उम्मीद की जा सकती है कि वो जो फैसला देते हैं वो कड़ा फैसला देते हैं और ये उम्मीद जताई जा रही है कि उनको जो मैक्सिमम पनिशमेंट है वो दिया जा सकता है, क्योंकि कहीं ना कहीं मानव तस्करी और देह व्यापार से जुड़ा हुआ मसला है कि किस कदर लोग जो है गैर आश्रित होते हैं।
जी। जी।
जब इनको सरकार ने आश्रय दिया और उस आश्रय की लड़कियों को किस कदर जो है बाज़ारों में बेचा जा रहा था, उनसे देह व्यापार कराया जा रहा था, तो ये बड़ा संगीन मामला है। इसी मामले की जो है लगभग छः साल तक ट्रायल चला और छः साल बाद उनको दोषी करार दिया गया, जिसमें से एक को तो बरी कर दिया गया और बाकी नौ को जो है इसमें दोषी करार दिया गया।
जी।
और दोषी करार जो है जसवंती देवी और जो उनके बाकी साथी हैं, जो भी उनके कोई बेटी है, उनका दामाद है और भी जो ड्राइवर है, इन सब की पूरी संलिप्तता पाई गई है और ये माना जा रहा है कि उनको कड़ी से कड़ी सज़ा सुनाई जाएगी। और ये माना जा रहा है कि कुछ ही देर बाद यानी कि एक डेढ़ घंटे के अंतराल में जो है ये फैसला आ सकता है।
जी बिल्कुल कुमार, जिस तरह से आपने बताया कि सभी आरोपी जो हैं वो सीबीआई कोर्ट में पहुंच चुके हैं, क्या हाव भाव थे, क्योंकि आज उनकी सजा सुनाई जाएगी और जैसा कि आपने बताया कि जो जस्टिस जगदीप हैं, जिन्होंने राम रहीम के मामले में सजा सुनाई थी, तो अपने, अपने बयानों को लेकर, अपने खास करके जो वो निर्णय लेते हैं, जो सजा सुनाते हैं, उसको लेकर के काफी प्रख्यात हैं और किसी भी तरह से दबाव में नहीं आते हैं। तो कितनी सजा हो सकती है और अगर आरोपियों की बात की जाए, दोषियों की बात की जाए, क्या हाव भाव थे उनके चेहरों पर?
देखिए बिल्कुल, अगर किसी को पता हो कि उनके साथ क्या होने वाला है, उनको सज़ा मिलने वाली है, अब उनकी बाकी ज़िंदगी जेल में कटने वाली है, तो वैसे भी जो है मानसिक रूप से भी वो बिल्कुल टूट जाता है और उसका जो है प्रभाव कहीं ना कहीं चेहरे पर देखने को मिलता है।
जी।
उनके जब उनको कोर्ट में लाया गया तो जाहिर तौर पर उनको पता था कि दोषी करार दिया गया और सज़ा तो उनको जरूर सुनाई जाएगी और कहीं ना कहीं जगदीप जो जज हैं उनके अदालत में लगा है तो उनको मैक्सिमम पनिशमेंट की सज़ा मिल सकती है, ये उम्मीद जताई जा रही है।
जी। जी।
क्योंकि आपको याद होगा पूर्व के समय में जब गुरमीत राम रहीम का मामला चला तो ये भी उम्मीद जा रही कि शायद हो सकता है छोटा मोटा फैसला आए, लेकिन गुरमीत राम रहीम की जो सज़ा का ऐलान किया गया, जो मैक्सिमम पनिशमेंट उनको दी गई, उससे कहीं ना कहीं आप देखते हैं कि सिस्टम एक हिल गया था, क्योंकि ये माना जा रहा था कि भारतीय जनता पार्टी की ओर से और गुरमीत राम रहीम की ओर से बिल्कुल परस्पर सहयोग की बात की गई थी और, और उसका बिल्कुल विपरीत दिखा कि कहीं भी न्यायालय पर किसी प्रकार का कोई दबाव नहीं था और न्यायालय ने स्वतंत्र रूप से अपना फैसला सुनाया।
जी। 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 जी।
तो ये माना जा रहा है जी कि जगदीप जो जज हैं वो बिल्कुल कड़ा फैसला लेने वाले व्यक्ति हैं। उनको पता है कि मैक्सिमम, क्योंकि कहीं ना कहीं ये बाल अपराध से जुड़ा हुआ मामला है कि आप कोई बच्चा कोई सहारा लेने के लिए आपके पास आए और आप उसको बाजार में बेच दें, देह व्यापार में झोंक दें, तो ये बहुत बड़ा जघन्य अपराध है।
जी। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल।
इन चीज़ों को देखते हुए माना जा रहा है कि मैक्सिमम पनिशमेंट मिलेगी और जब एक डेढ़ घंटे बाद इसका फैसला आएगा तो जाहिर हो जाएगा कि माननीय न्याय न्यायालय और माननीय न्यायाधीश ने क्या फैसला सुनाया, ये सब जाहिर हो जाएगा।
जी बिल्कुल, मैक्सिमम पनिशमेंट यहाँ मिलेगी। कुमार, ये बताएं कि वहां पर कौन-कौन फिलहाल मौजूद हैं? क्या जो दोषी हैं उनके परिवार में से कोई आया है वहां पर?
देखिए, दोषियों के परिवार में से लोग ज़रूर यहाँ पहुँचे हैं, एक दो लोग उनके परिवार के, और वो आ, मीडिया के सामने तो नहीं आ रहे हैं, लेकिन ज़ाहिर तौर पर <clears throat> कोर्ट के प्रांगण में ही है और इसके साथ साथ पुलिस भी है और दो पुलिस की बसें भी है और साथ में जो पुलिस के आला अधिकारी है वो भी पहुँचे हैं।
जी। जी। जी।
तो बात ये देखिए, अगर परिवार की ओर से देखा जाए तो ज़ाहिर तौर पर उनको एक प्रकार का धक्का तो है ही है कि छः साल में उनके लिए फैसला आ गया और कहीं ना कहीं उनको कड़ी सज़ा मिल रही है।
जी। जी बिल्कुल।
दूसरों के लिए सबक है कि किस प्रकार के अनाथालय में बच्चों को जो आश्रय देते हैं और उसके बाद आ, उनके साथ एक गंदा काम कराते हैं, तो उनके लिए एक सबक होगा।
जी।
आज के फैसले से बहुत कुछ स्पष्ट हो जाएगा कि ये नहीं कि आप समाज सेवा की दृष्टि से कुछ और करें और उसके बाद में उसमें कहीं आप अपना व्यापार ढूंढ रहे हो। तो इन चीज़ों के लिए माना जा रहा है कि आज का फैसला दूसरों के लिए सबक होगा, इसीलिए सभी को इंतजार है कि इस फैसले में जज साहब क्या सजा सुनाते हैं।
जी बिल्कुल। कुमार, जिस तरह से सिर्फ छः साल में, क्योंकि 8 मई 2012 को ये मामला प्रकाश में आता है और आज यानी कि 24 अप्रैल 2018, करीब करीब छः साल के अंतराल के बीच में ही इस पर फैसला आज आ जाएगा, इस इनको जो है सजा का ऐलान हो जाएगा। तो बहुत कम समय लगा है अगर और केसों की तुलना हम करें।
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि पहले राज्य की पुलिस जो है इस मामले की जांच कर रही थी, उसके बाद जो है जब दिल्ली में तीनों लड़कियां मिली और उसके बाद जब दिल्ली ने पूरी जांच की तो उस मामले को सरकार ने प्रेशर में आके, तब हुड्डा की सरकार थी, भूपेंद्र सिंह हुड्डा प्रदेश के मुख्यमंत्री थे, उन्होंने इस मामले की जो है सिफारिश की कि सीबीआई जांच होनी चाहिए।
जी। जी बिल्कुल।
और सीबीआई जांच के दौरान जब सीबीआई केस में ट्रायल चलना शुरू हुआ तो इसमें जो है फैसले की उम्मीद थोड़ा जल्दी रखी गई, क्योंकि सीबीआई के पास जिस प्रकार के मुकदमे होते हैं उसमें माना जाता है कि अमूमन जल्द से जल्द फैसला आता है।
जी।
और अगर सामान्य न्यायालयों की बात करें तो उसमें केसेस इतने होते हैं कि अगर एक केसेस पे जज साहब दस पंद्रह मिनट भी दें तो भी निपटने के गवाहों के बयान भी होते हैं और दूसरे के भी प्रतिवादियों के भी बयान लेने होते हैं, तो इन चीज़ों को लेकर के माना जाता है कि काफ़ी समय लगता है।
जी।
और इसीलिए सीबीआई कोर्ट में जब मामला ट्रांसफ़र हुआ तो उम्मीद जताई जाती है कि अधिक से अधिक सज़ा मिलेगी और कम से कम समय मिलेगी, तो वही हुआ। और छः साल के अंतराल ही और छः साल के अभी पूरे भी नहीं हुए, क्योंकि उससे पहले जो है कहीं ना कहीं उनको दोषी करार दे दिया गया और ये माना जा रहा है कि उनको आगे सज़ा हो जाए।
जी बिल्कुल, छह साल भी अभी पूरे नहीं हुए हैं, उससे पहले ही दोषी करार दिया गया और अब सजा का ऐलान भी आज हो जाएगा। लेकिन कुमार रमेश, ये जो सजा का ऐलान होगा कहीं ना कहीं एक मिसाल कायम की जाएगी और डर पैदा करेगा उन लोगों के दिलों में जो इस तरह के घिनौने काम करते हैं, जो अनाथालयों में बच्चों के साथ या जो महिलाएं रहती हैं जिनका आश्रय कोई नहीं होता है, उनके साथ इस तरह का व्यवहार करते हैं, देह व्यापार में उनको डाल देते हैं या मानव तस्करी में उनको इस्तेमाल करते हैं।
देखिए, इस मामले में दो बड़ी अहम चीज़ें थी। सबसे पहली बात तो ये थी कि जो अपना घर था वो खुद सरकार द्वारा चलाया जा रहा था और राज्य सरकार के डिपार्टमेंट जो महिला बाल विकास विभाग है उसकी तरफ से देख रेख में चलाया जा रहा था।
जी। जी।
और जब इस प्रकार के सरकारी संस्थान में इस ऐसी घिनौनी हरकत हो तो वाकई दिल दहल जाता है।
बिल्कुल।
निजी वालों, जो निजी अनाथालय होते हैं उनमें लोग चैरिटी से करते हैं, दान देते हैं, तो उनके द्वारा संचालित किए जा रहे हैं तो आदमी उम्मीद ही नहीं कर सकता।
जी।
लेकिन जब सरकार के ऊपर अहम जिम्मेदारी हो और सरकार द्वारा नियुक्त किए गए जो प्रतिनिधि हो इस प्रकार की हरकतें करें तो वाकई एक दिल दहल जाता है।
जी।
इसीलिए सभी की निगाहें इस पर बनी थी कि अपना घर में कोर्ट क्या सज़ा सुनाएगा, कोर्ट क्या फैसला देगा, क्योंकि कहीं ना कहीं जब कोर्ट ने जब इन नौ के नौ आरोपियों को जब इस पर आरोप तय किए और कहा कि आप इसमें बराबर के दोषी हैं, और जब उन पर इनको ये कह दिया गया कि आप इसकी गिल्टी करार के बाद जो है 24 तारीख को उसमें सजा सुनाई जाएगी।
जी।
तो इससे साफ हो गया कि हिंदुस्तान में न्याय थोड़ा देर से ज़रूर मिले लेकिन मिलता ज़रूर है और कहीं ना कहीं आज के जो फैसले से दूसरों के लिए एक सबक लेना होगा कि कभी भी आप समाज सेवा के हैसियत से कोई काम करें और उसको आप कहीं ना कहीं व्यापार में जब तब्दील करने की कोशिश करते हैं वो सही नहीं है।
जी। जी।
और ख़ासकर जहाँ पर लोग पनाह लेने के लिए आपके पास आते हैं, आश्रित होने के लिए आपके पास आते हैं और आप उन्हीं का सौदा किसी और के साथ कर दें तो वो बहुत बड़ा जघन्य अपराध है।
जी बिल्कुल।
और इसीलिए कोर्ट चाहती है कि उनको सज़ा मिले और ये माना जा रहा है तभी नौ के नौ, जो दस में से नौ दोषी हैं उनको दोषी करार दिया गया है और एक को बरी किया गया है और आज ये माना जा रहा है कि उनको मैक्सिमम पनिशमेंट की सज़ा आज मिलेगी।
जी। जी बिल्कुल, देर आए दुरुस्त आए, लेकिन कुमार रमेश, क्या यही वजह रही क्योंकि सरकार के द्वारा संचालित किया जा रहा था और जब जब पुलिस इसकी जांच कर रही थी उसके बाद हुड्डा, वहां हुड्डा सरकार थी, तत्कालीन हुड्डा सरकार, तब हुड्डा ने सीबीआई को सौंपने की बात कही क्योंकि सरकार के ऊपर कहीं ना कहीं सरकार की साख दांव पर लगी थी, क्योंकि सरकारी, सरकार की तरफ से संचालित किया जा रहा था। तो क्या ये बड़ी वजह रही सीबीआई को देने की?
देखिए बिल्कुल सीबीआई की को सरकार ने जांच दी और सबसे बड़ी बात है कि सरकार पर उस समय प्रेशर था, विपक्षी पार्टियों ने मुद्दा उठा दिया और विपक्षी पार्टियों ने कहा कि सरकार की मंशा साफ नहीं नजर आती और कहीं ना कहीं यही बहुत बड़ा कारण है जो आ, सरकार को उस समय जो है प्रेशर में आकर के उसको आगे जो है सिफारिश करना पड़ा सीबीआई के लिए और सीबीआई ने वाकई दूध का दूध पानी का पानी किया और जो सबूत थे वो सारे पेश किए और सबूतों के आधार पर ही इनको सज़ा सुनाई गई।
जी। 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 जी।
और ये माना जा रहा है कि जो इनको जो कड़ी सज़ा मिलेगी वो दूसरों के लिए प्रेरणा होगी और दूसरों के लिए सबक भी होगी कि आप क्या कर रहे हैं और किस तरह कर रहे हैं, जो किया है आपने वो बिल्कुल गलत था।
जी बिल्कुल।
तो ये सबसे बड़ी बात है, जो पीड़ित है उनको आज इंसाफ मिलना है और ये माना जा रहा है जब कड़ी सज़ा मिलेगी तो कम से कम दूसरों के लिए एक सबक जरूर होगा कि इस प्रकार की वो वारदात ना करें।
जी।